जय हिंद फ्रेंड्स, सिद्धार्थ भैया की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं Adda247 IAS का चैनल और जिक्र हो रहा है यहाँ पे पूरे भारत के, आजाद भारत के इतिहास का सबसे बड़ा scam. मैं एक सूचना देना चाहता हूं आपको, यह वीडियो मेरी आवाज में आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा, इस वजह से इसका अंदाज, इसका रुबाब थोड़ा सा अलग होगा बाकी सारी वीडियोस से जो अवेलेबल है यूट्यूब पे। ये अलग है, इसलिए आपको पूरे एंड तक देखना पड़ेगा क्योंकि ये कहानी मुझे सुनानी है अपनी जुबानी। चलिए शुरू करते हैं। आखिर कौन था अब्दुल करीम लाड साहब तेलगी, जिसने सभी घोटालों के बाप का घोटाला किया? <laughs> मतलब कि the scam of all the scams. So कहां से ये जर्नी शुरू होती है वो डिस्कस करेंगे। ये एक ऐसा घोटाला था जिसने कर्नाटका और महाराष्ट्र सरकार की नींव हिला दी थी। ये एक ऐसा घोटाला था जिसने भारत सरकार की पैरों तले जमीन खिसक गई थी। ये एक ऐसा घोटाला था जो एक आम आदमी, आम आदमी किस तरीके से ट्रेन में मूंगफली बेचता था, वो मूंगफली बेचने वाला व्यक्ति कैसे 30,000 करोड़ का मालिक बना। वो व्यक्ति जो सऊदी अरेबिया गया, वो व्यक्ति जो एक बार जेल में भी पकड़ाया, वो कैसे 30,000 करोड़ का आदमी बन गया। वो व्यक्ति जिस लगभग 300 से भी ज्यादा एमबीए लोगों को हायर कर रखा था, वो व्यक्ति जिसने खुद इतनी स्पेसिफिक, इतनी मॉडर्न पढ़ाई नहीं की, लेकिन 30,000 करोड़ रुपए कमाकर बैठ गया था। ये व्यक्ति, ये ऐसा पहला इंसान होगा आजाद भारत का जिसको भारत सरकार ने 30 साल से भी ज्यादा की सजा सुनाई और साथ में 202 करोड़ की पेनल्टी सुनाई। आमतौर पे ऐसा नहीं होता है। आज इस वीडियो में हम खुलासा करेंगे कि आखिर Abdul Karim Telgi कौन था और कैसे ये पूरी सफर की शुरुआत हुई। चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मुझे पता है कि आप लोग यूपीएससी की तैयारी करते हैं। सिविल सर्विसेज एग्जाम के लिए एक मेंटोर का होना बहुत जरूरी है यार। अगर आप कॉलेज में हैं या फुल टाइम तैयारी कर रहे हैं या जॉब के साथ तैयारी कर रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में एक फॉर्म दिया है, उस फॉर्म को फिल करिए। बड़ा ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि मुझे पता है आपको गाइडेंस की कमी है, मुझे पता है आपको मेंटोर की कमी है, क्योंकि आपके पास सब कुछ है। आप जॉब करते हो, आप फुल टाइम हो, आप कॉलेज में हो, आपने ड्रॉप ले रखा है, एक मेंटोर की कमी है। अगर मेंटोर मिल जाएगा ना तो फिर आपकी समस्या सॉल्व हो जाएगी। मैं बनूंगा आपका मेंटोर। आप आइए, गूगल फॉर्म है उसको फिल करिए और डिटेल में सारी डिस्कशन हम करेंगे सिर्फ वन टू वन मेंटोरशिप के साथ, है ना। चलिए शुरू करते हैं Abdul Karim Telgi की ये रोचक कहानी। ये कहानी ये तब की है जब Abdul Karim Telgi 1961 में पैदा हुए थे कर्नाटका में। जब पैदा हुए बड़े गरीब परिवार से थे। इनके पिताजी रेलवे में काम करते थे, रेलवे में भी बड़े छोटे स्तर पर काम किया करते थे। एक आकस्मिक मौत हो जाने के बाद पिताजी इकलौते कमाने वाले व्यक्ति थे पूरे घर में। मातम छा गया, सन्नाटा छा गया। करें तो करें क्या, ये बच्चे कहाँ जाएं, किससे मांगे, क्या खाएं। अब्दुल करीम को छोटी छोटी पेटी जॉब्स करने के लिए ये हालात मजबूर कर दिए। अब्दुल करीम कहीं पर फल बेचते पाए गए तो कहीं पर आ, ट्रेन में मूंगफली बेचते पाए गए। हालातों के वजह से अब्दुल करीम ने तोड़ दिया था खुद का बड़ा बनने का सपना। जो मिडिल क्लास लोग होते हैं ना यार, उनका बड़ा सपना होता है अपने माँ बाप के लिए कुछ करें, अपने लिए कुछ करें, ताकि क्योंकि वो गरीबी बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। और तब जब उनके सामने कोई अमीर जा रहा हो, उनके सामने कोई ऐसा जा रहा हो जिसको शायद वो वैसा बनने की सोचें। अब्दुल करीम का भी एक सपना था कि मैं कुछ ऐसा करूं, मैं कुछ बड़ा करूं, लेकिन हालातों की वजह से, पैसे ना होने की वजह से, और ना कोई रिसोर्सेज, ना छत पे, घर पे किसी का छत हो, ये सारी वजहों से Abdul Karim Telgi जो है वो छोटी मोटी नौकरियां, जॉब्स करता रहता था। सोच के देखिए, वो व्यक्ति ट्रेन में मूंगफली बेचता था। इससे यह साबित होता है कि किसी कोई भी व्यक्ति छोटा या बड़ा नहीं होता। आप आप उसकी दिमाग की इंटेलिजेंस, आप उसकी इंटेलिजेंस को भांप नहीं सकते, इसीलिए किसी को भी नीचा मत दिखाइएगा, ठीक है। ये वो ये वो तस्वीर है जब पहली बार Abdul Karim Telgi को पकड़ा गया था। लेकिन अभी रुकिए, अभी डिटेल में और मुझे बताना है। ये चर्चा में क्यों आ रहा है? ये चर्चा में ये पूरा इसलिए आ रहा है क्योंकि भाई आज ही एक सितंबर को सोनी लिव पे इसका प्रॉपर प्रॉपर सीरीज शुरू होने, शुरू होने वाली है, जैसे कि हर्षद मेहता वाले केस में शुरू होने वाली थी, वैसे ही सोनी लिव पे ये पूरा सीरीज होने वाला है। From Vijay Mallya to Abdul Karim, unveiling India's greatest financial scam. Scam 2003 क्या है, telgi story क्या है और तीस हजार करोड़ का पूरा SCam क्या है। अब आधी स्टोरी हो गई है, आधी स्टोरी मैं आपको अभी अभी बताता हूं। कुछ हिंदुस्तान टाइम्स ने लिखा था, shows lack of daring Gagan Dev Rayar performance as Telgi, है ना, मतलब कि ये गगनदेव जो हैं वो तेलगी का रूप मतलब प्रेजेंट कर रहे हैं। ये कुछ नोट हैं। अब आपको मैं बताता हूं, आपने सुना होगा ना, जब भी अगर किसी को वादा करना होता है या कोई प्रॉमिस करना होता है तो हम बोल देते हैं कि अरे भाई स्टैम्प पेपर पर लिख के दे देंगे क्या, ले आओ स्टैम्प पेपर, हम स्टैम्प पेपर पर लिख के दे देंगे फलाना ठिकाना। वही स्टैम्प पेपर, जब हर्षद मेहता SCam हुआ था ना, आपको याद है ना हर्षद मेहता वाला इतना पॉपुलर SCam, जब वो SCam हुआ था तो बाजार में स्टैम्प पेपर की कमी होने लगी थी, मतलब कि डिमांड ज्यादा थी, सप्लाई कम थी। अब हुआ यूं, अब मैं आपको आगे की कहानी बताता हूं, लेकिन मेरे पीछे ये जो चीज आपको दिख रही है ये कौन है? ये राम जेठमलानी साहब हैं। ये कौन है? ये विलास राव देशमुख हैं, रितेश देशमुख के पप्पा।
ये इन लोगों ने कहा था कि more worms spills out of telgi scam, मतलब कि बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े जनता, बड़े पॉलिटिशियंस, बड़े पुलिस वाले इन्वॉल्व थे इसमें। लेकिन यही तो होती है राजनीति, अब तक किसी का नाम नहीं पता चल पाया कौन कौन क्या क्या कैसे कैसे इन्वॉल्व थे, है ना। चलिए अब आगे देखते हैं, इस पे तो हम बाद में आएंगे, ठीक है। हमने कवर कर लिया कि ये कहां से थे, ये कर्नाटका से थे। अब हुआ क्या, अब ये पहुंचे बंबई। बंबई में चकाचौंध सब देखा, सब लोग पैसे कमा रहे हैं, मेरे पास कुछ नहीं है। इनको एक सोर्स मिलता है, ये काम करने के लिए सऊदी चले जाते हैं। सऊदी अरेबिया में Abdul Karim Telgi लगभग सात साल रहते हैं। सात साल रहने के बाद वो वापस बंबई में आते हैं और स्टार्ट करते हैं अपना फेक पासपोर्ट बनाना। फेक पासपोर्ट बनाते वक्त, फेक पेपर बनाते वक्त वो एक बार उनको पुलिस पकड़ भी लेती है और उस टाइम पर ये फेक स्टैम्प पेपर भी चलाना शुरू ही किए थे। 1991 में इनके पास ये मुद्दा आया। 1991 में पुलिस ने 92 में इनको पकड़ लिया था, इनको जेल भी हो गई थी। सो, नीचे अगर हम देखें तो इन्होंने एक कंपनी शुरू की थी, Arabian metro travel for man power supply to Middle Eastern countries. वो व्यक्ति जो कि सऊदी अरेबिया में काम करके आया, बंबई में रुका, रुकने के बाद इस नाम की ट्रैवल कंपनी बनाई, उसके बाद लोगों को भेजता था, फेक पासपोर्ट बनाता था, फेक स्टैम्प पेपर बनाता था। उस टाइम पे इतना बड़ा इनका धंधा होता नहीं था, इतना बड़ा हुआ नहीं और पुलिस वालों ने भी बहुत ज्यादा ध्यान नहीं दिया। तो इनको वैसे भी एक बार जेल हो गई थी इस फेक पासपोर्ट और इसके लिए, लेकिन जेल का जो अवधि था वो बहुत छोटा था, तुरंत छूट गए थे। लेकिन उस जेल में इनको एक व्यक्ति मिल गया था, उस जेल में वो व्यक्ति मिल गया था जिसने ये पूरे कांड की महिमा मंडन कर दी। अब वो व्यक्ति था स्टैम्प पेपर प्रोडक्ट प्रोड्यूस करने वाला एक व्यक्ति जो स्टैम्प पेपर बनाता था, बनाता था, बनाता था, बनाता था। बस जिसको तलाश थी, बस सोने को जोहरी की तलाश होती है, लोहे को लोहार की तलाश होती है और scam करने वालों की ऐसे लोगों को तलाश होती है। बस मिल गया था, कारवां बन गया। अब हुआ क्या, ये अपना scam स्टार्ट किए 1980s में, जैसे कि मैंने बोला 1991 में पहली बार जब पुलिस इनको पकड़ी तो फिर वो व्यक्ति इनको मिला। उसके बाद जेल में उस बंदे से इन्होंने पूरा काम किया, पूरी बात की, पूरी रणनीति साजिश रची। इन लोगों के बीच में बात हुई, इन्होंने कहा कि हर्षद मेहता के scam के बाद मार्केट में, बाजार में स्टैम्प पेपर की कमी हो गई है। तेलगी ने देखा कि यार ये मौका है, यही अपॉर्चुनिटी है, क्या करने की, हमारे स्टैम्प पेपर, फर्जी स्टैम्प पेपर बनाने की। और स्टैम्प पेपर होता क्या है, किसी भी दो पार्टी के बीच में एक लीगल एग्रीमेंट अगर हम करें तो स्टैम्प पेपर के थ्रू तो होता है। अगर आप रेंट में रह रहे हो तो आपका रेंट एग्रीमेंट स्टैम्प पेपर के थ्रू होता है। उस टाइम का स्टैम्प पेपर थोड़ा अलग डिजाइन का होता था, इस टाइम का स्टैम्प पेपर आप देखते ही होगे, आप ई स्टैम्प पेपर भी होता है। सो दो लोगों के बीच में एक लीगल बाइंडिंग एग्रीमेंट ही होता है स्टैम्प पेपर। वो दस रुपए का मिलता है, पचास रुपए का, सौ का, पांच सौ का भी मिलता है। और उस टाइम पर स्टैम्प पेपर्स की कमी हो गई थी और इस कमी को इन साहब ने एनालाइज कर लिया और बाजार में उतर गए। तो बेसिकली स्टैम्प पेपर से पैसा किसको मिलता है? अगर मान लो कि रोजाना अगर एक हजार स्टैम्प पेपर बिक रहे हैं तो उनसे पैसा सरकार को मिलेगा, ठीक है। लेकिन अगर फेक स्टैम्प पेपर बिकेंगे बाजार में तो उससे मुनाफा किसको होगा? तेलगी साहब को होगा। तो यही होने लगा था। मार्केट में डिमांड और सप्लाई के बारे में अच्छे तरीके से जानकारी ली, सप्लाई कम थी, डिमांड ज्यादा था, इंट्रोड्यूस कर दिया फेक स्टैम्प पेपर। और जैसे ही फेक स्टैम्प को इन्होंने इंट्रोड्यूस किया वैसे ही बिकने लगे, बिकने लगे, बिकने लगे, काफी बड़े अमाउंट में बिकने लगे। जब इनका धंधा काफी बड़ा हो गया था तो लगभग तीन सौ आदमी को उन्होंने रिक्रूट किया और ये लोग स्टैम्प पेपर सेल करने लगे। जैसे कि बायर्स कौन-कौन से आते थे? Insurance companies, bank, stock brokers, firms, इन सभी को इन लोगों ने स्टैम्प पेपर बेचा। ये सिर्फ कर्नाटका में नहीं, बंबई में भी, महाराष्ट्र में भी ये कांड हुआ और पूरे कर्नाटका और महाराष्ट्र को फर्जी स्टैम्प पेपर पर बेच बेच के और इतना बड़ा अंपायर खड़ा कर लिया जिसकी कोई हद नहीं थी। ये है इंडियन नॉन जुडिशियल सौ रुपए का स्टैम्प पेपर जो कि आज के तारीख में दिखता है, ठीक है। अब पता कैसे चला? ये तो एक किस्सा था, अब पता कैसे चला? अब हुआ यूं कि इस केस में एक सुपरिटेंडेंट, एक सब इंस्पेक्टर थे, उनका बेटा, उनका बेटा कांस्टेबल लगा था। उनके बेटे को कुछ लोग फर्जी स्टैम्प पेपर बेचते हुए पुणे में दिखे। अब पुणे में दिखे तो उन्होंने कार्रवाई की, उन्होंने उन बंदों को जेल में रख दिया। जेल में रखने के बाद उनको वही है ना कि अगर किसी एंड पॉइंट तक पकड़ना है तो आपको वो स्ट्रिंग पकड़नी होगी। अब वो स्ट्रिंग पकड़ा गई थी, अब वो लोग पकड़ा गए थे जहां से इसका सोर्स था। अब इन कुछ लोगों के पकड़ाने की वजह से इन्होंने धीरे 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 राज खोलते चले गए और तब पता चला ये तो वही अब्दुल करीम लाट साहब तेलगी है जिसको उन्नीस सौ इक्यानवे में हमने पकड़ा था और हम लोगों के नाक के नीचे से इसने हजार करोड़ रुपए का घोटाला किया है, scam किया है स्टैम्प पेपर का। और तब जाके मतलब जमीन तले, मतलब कहते हैं पैरों तले जमीन खिसक गई थी सबके सामने, चाहे वो पुलिस डिपार्टमेंट हो, चाहे वो मिनिस्ट्रियल हो, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन हो, सब लोग। और जानकर ये हैरानी होगी कि बहुत बड़े-बड़े पुलिस ऑफिसर जो हैं वो इसमें इन्वॉल्व थे। एक पुलिस ऑफिसर एक ऐसा व्यक्ति था जिसकी पे स्केल नौ हजार रुपए थी, वो सौ करोड़ का मालिक बना बैठा था, Abdul Karim Telgi के साथ मिला हुआ था। जब छापा मारा गया इनके कोलाबा ऑफिस में तो ये पता चला कि भाई पुलिस ऑफिसर वहां बैठ के इनके साथ पार्टी कर रहे हैं। लगभग इसके सौ से भी ज्यादा अकाउंट्स थे, पैंतीस से भी ज्यादा प्रॉपर्टीज थी और न जाने बहुत कुछ था। तब जाके ये हुआ। निखिल कोठारी एक पुलिस इन्वेस्टिगेटर थे जिनकी सैलरी नौ हजार रुपए थी, उनका वर्थ एक हजार करोड़ हो गया था। प्रदीप सावंत जो कि डीसीपी ऑफिसर थे मुंबई के, वो भी बुक हुए थे, डीसीपी थे।
Commissioner of Police, Deputy Commissioner of Police, all these cases and names cause a stir in the national level. 2001 में इनको अरेस्ट किया जाता है। जब अरेस्ट होते हैं ये, तो इनको अरेस्ट होने पे कोई मलाल नहीं होता है। इनका कहना है कि कोर्ट के सामने इन्होंने कहा था कि आई प्लीड गिल्टी, ये आ, मैं गिल्टी हूं कि मैंने ये सारे काम किए। इन्होंने कहा कि मैंने कुछ गलत नहीं किया। इन्होंने कहा कि ये सारे काम तो होते थे, आज़ादी से पहले ये सारे काम ब्रिटिश करते थे, लेकिन आज़ादी के बाद ये काम मैंने कर दिया, बस लोग चेंज हो गए हैं, चीज तो वही चल रही है। ये इन्होंने कहना था। इन्होंने कुछ बड़े बड़े पॉलिटिशियन का नाम लिया, लेकिन वो फिर प्रूव नहीं हो पाए थे। अब मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, एक एजुकेशनल चैनल है, लेकिन दो हज़ार एक के बाद भी इन्होंने काम को बंद नहीं किया। जेल में रह के भी स्टैम्प पेपर्स को बेचते चले गए। जेल ऑफिशियल्स ने इनकी काफी मदद की। अब आप सोचिए कि ये तो इंटीग्रिटी की बात होती है कि अगर आप दस हजार बीस हजार कमाने वाले हैं और आपके सामने एक तीस चालीस हजार करोड़ का व्यक्ति बैठा है, वो कह रहा है कि अरे तुम छींक भी दूंगा तो मैं तो दो तीन हजार करोड़ तो निकल ही जाएगा, तो मैं ये कर दो मेरा काम। तो इनको जेल में मोबाइल दिया गया, सब सप्लाई दिया गया, सिस्टम दिया गया, जेल में बैठ के ये काम किया करते थे। हालांकि धीरे धीरे गतिविधियां इनकी रुक गई थी, लेकिन आने वाले टाइम पे क्योंकि ये बंबई में बार में भी बड़ा पैसा खर्चा करते थे, तो वहां पर एक पता नहीं क्या नाम था, तरन्नुम की तबस्सुम, इनकी एक बार डांसर पे फिदा हो गए थे, करोड़ों रुपए बार डांसर पे उड़ा दिए थे। लोग कहते हैं कि इनको एड्स भी हो गया था, 2007 में साथ में एड्स डिटेक्ट हो गया था। एड्स डिटेक्ट होने के बाद ध्यान आया नहीं, खाने पीने लगे और मेडिकेशन सही से हुई नहीं, तो 2017 में ऑलमोस्ट आके इनकी मल्टीपल ऑर्गन फेलियर से इनकी डेथ हो गई थी। सो, इसके साथ साथ तिरालीस लोग थे, 43 और लोग थे जिनको अरेस्ट किया गया था, वो भी बड़े करोड़पति बन चुके थे, जो भी इनके पार्टनर्स थे। सो, ऐसे कर करके कर करके ये जो इन्वेस्टिगेशन थी वो चालू हुई, खत्म हुई। बाद में पहले तो कर्नाटका और बंबई दोनों दोनों ने ही अपनी SIT special investigation task launch की थी। दोनों ने ही पहली बार ऐसा था किसी एक अपराधी को पकड़ने के लिए दो राज्यों ने अलग अलग एसआईटी गठित की थी और उसी एसआईटी गठित होने के तहत ये सारी बातें पता चली कि पुलिस वाले भी इन्वॉल्व हैं, दो एमएलए भी इन्वॉल्व थे जिनको बाद में सस्पेंड किया गया था। और बाद में केस जब ये अरेस्ट हो गए थे तो बाद में केस सीबीआई को दिया गया। सीबीआई ने लगभग कई सौ पेज की चार्जशीट फाइल की और फिर मामला बना। तो सोचिए कितना बड़ा scam है। ये लूप होल था हमारे सिस्टम में। अगर हमारा सिस्टम बेसिकली सपोर्ट नहीं करता इसको तो शायद इतना बड़ा नहीं बनता। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह है, पुणे में जहां पर स्टैंप पेपर बनते थे, पुणे में जहां पर स्टैंप पेपर, सरकारी स्टैंप पेपर बनते थे, वहां के ऑफिसर्स ने तेलगी का साथ दिया। वहां के ऑफिसर्स ने जो ओरिजिनल स्टैम्प पेपर है ना उसको रोक दिया, ओरिजिनल स्टैम्प पेपर को बनने से रोक दिया ताकि मार्केट में डिमांड और ज्यादा हो, सप्लाई कम हो और ये लोग अपना स्टैम्प पेपर लेकर आएं और कमाएं। सोच रहे हैं आप, एक तरीके से यही बात हो गई कि सरकार का कोई एक आदमी जो नोट प्रिंट करवाता है वो नोट प्रिंट करना बंद कर दे, मार्केट में कुछ पर्टिकुलर नोट की कमी हो जाए और कोई एक व्यक्ति काउंटरफीट नोट, गलत नोट प्रिंट करके मार्केट में चला रहा है। तो ये वही बात हो गई, बिल्कुल गलत तरीके से सरकार ने भी, सरकार के कुछ ऑफिशियल्स ने भी काम किया। जिसकी इंटीग्रिटी भंग हो जाती है वो यही करता है। दुनिया के सामने तो वो सच्चा बना रहता है लेकिन खुद की नज़रों में वो झूठा बन जाता है। ये बहुत बड़ा केस है, ये हमारे आ, बहुत कुछ सिखाता है, ना कि सिर्फ हमको बल्कि हमारे एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम को, हमारे पुलिस सिस्टम को, हमारे पॉलिटिकल सिस्टम को और इनफैक्ट हमारे फाइनेंशियल सिस्टम को। राम जेठमलानी जी ने इस व्यक्ति को one of the best brains बोला था। किसी को उम्मीद नहीं थी कि एक ट्रेन में मूंगफली बेचने वाला व्यक्ति तीस हजार करोड़ रुपए का घोटाला करके बैठ जाएगा, नाक के नीचे से सरकारों के पता भी नहीं चलेगा। कैसी लगी आपको ये कहानी मुझे जरूर बताइएगा। और सिविल सर्विसेज की तैयारी में यूपीएससी, मुझे पता है आप लोग हमेशा से चाहते थे कि एक प्रीलिम्स, मेंस, सीसैट वाला कोई कोर्स आए जहां पर हम लोग एनरोल कर सकें। यही है वो कोर्स। आइए और अपना नाम दस्तक दीजिए। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। नमस्कार, जय हिंद।